A very good morning everyone. आज हम लोग फिशेज की डिसीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बिल्कुल आ सकता है और पहले भी यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। तो हो सकता है यहाँ से इस बार भी क्वेश्चन बन जाए। तो भाई फिशेज की डिसीज़ में क्वेश्चन कैसे आते हैं, यहाँ पे आपसे पूछ सकता है कि भाई कोई डिसीज़ का नाम दिया है, पूछा आपसे भाई Dropsy डिसीज़ है फिश की, इसका सिम्टम क्या होगा, ठीक है। या फिर पूछ सकता है कि भाई कोई आपका जैसे कोई ड्रग है, मैनेजमेंट के रिगार्डिंग क्वेश्चन आ सकता है कि एक सीफेक्स नाम का ड्रग होता है, वो कौन सी डिसीज़ को ट्रीट करने के लिए यूज किया जाता है, किसने बनाया है उस ड्रग को, तो इस टाइप के क्वेश्चन जो है यहाँ से बन सकते हैं, ठीक है। तो क्या क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे हम देखते हुए चलेंगे। और जो फिशेज की डिसीजेस हैं, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग अल्सर्स के साथ। तो भाई ये वही अल्सर है। अल्सर मतलब क्या होता है? अल्सर मतलब होता है छाले होता है। तो फिशेज में भी ये चीज़ हो जाती है। फिशेज में कई बार क्या होता है कि इस तरीके से छाले हो जाते हैं, उसको अल्सर हो जाते हैं, और ये इतने गहरे होने लगते हैं कि उसके अंदर की वाइट वाइट सी स्किन भी जो है वो दिखने लगती है। ये जो अल्सर, इनकी एक खास बात ये है कि जो ये इसकी बॉर्डर होगा, जो इन अल्सर का क्या है बॉर्डर है, ये रेड रेड कलर का दिखने लगता है, क्योंकि भाई ऑब्वियसली बात है वहाँ से ब्लड थोड़ा थोड़ा निकल रहा है, तो उस वजह से वो इसका जो बॉर्डर है वो रेड कलर का दिखने लगता है, ठीक है। तो नॉर्मल फिश के क्या है अल्सर्स हैं, काफ़ी ज़्यादा डैमेज फिश को हो सकता है। अब ये होता किसकी वजह से है ना, इस टाइप के क्वेश्चन भी आते हैं कि भाई बताओ ये आपका डिसीज है, इसका कॉजल एजेंट क्या होगा या कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या होगा। तो जैसे हमने पहली डिसीज की बात करी है तो ये है आपका ulcer. It is a bacterial disease जो कि एरोमोनाज नाम का बैक्टीरिया करता है, ठीक है। एरोमोनाज और स्यूडोमोनाज भी करता है, बट मेन जो रोल है वो एरोमोनाज का होता है, ठीक है। तो अल्सर कौन करता है? बैक्टीरिया करता है, एरोमोनाज, ठीक। उसके अलावा सिम्टम मैंने आपको बता दिए कि इस तरीके से आपको दिखता है सिम्टम। मैनेजमेंट की अगर हम इसको बात करें तो सबसे पहला क्या है, इस फिश को डिस्ट्रॉय कर दो। मतलब जो अगर बहुत ज़्यादा फिश में इन्फेक्शन आ रहा है तो आप उसको डिस्ट्रॉय कर दो, वरना भाई बैक्टीरिया की डिसीज है ये क्या हो सकती है, इन्फेक्शियस हो सकती है, बाकी फिशेज को भी फैल सकती है ना। एक इकलौती मछली पूरे तालाब को गंदा कर सकती है, तो इस बेचारी मछली को क्या करना पड़ेगा, डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा। तो जो भी इन्फेक्टेड फिशेज है उनको डिस्ट्रॉय कर दिया जाए, पहला तो ये हो गया। दूसरा जो मैनेजमेंट है आपको काफ़ी सारे डिसीजेस में कॉमन दिखेगा, वो मैनेजमेंट होगा आपका के एम एन ओ फोर, है ना। यहाँ पे पॉइंट फाइव पी पी एम, ठीक है, पॉइंट फाइव पी पी एम के के एम एन ओ फोर के साथ पॉन्ड जो है आपका उसको डिसइनफेक्टेंट कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे डिसइनफेक्शन के लिए के एम एन ओ फोर का यूज होगा, और के एम एन ओ फोर को आप पोटेशियम परमैंगनेट भी कहते हो। तो आपको कई सारी डिसीज में देखने को मिलेगा, क्योंकि हमें बैक्टीरिया फंगस जो भी किल करना है हम उसके लिए के एम एन ओ फोर का यूज कर सकते हैं। तीसरा हमने कहा भाई ये बैक्टीरियल डिसीज है तो इसके लिए कुछ एंटीबायोटिक जैसे कि टेरामाइसिन, क्या बोला, जैसे कि टेरामाइसिन होता है, इसका यूज किया जा सकता है ना, चिंता नहीं करनी, सब लिखा हुआ है। तो अल्सर आपका एरोमोनास स्यूडोमोनास ही हो गया। बाकी मैंने आपको बताया रेज वाइट प्लेक्स, ये जो वाइट कलर का दिख रहा है ना, ये उसी की बात कर रहा है यहाँ पे। और कह रहा है कि ये जो आपका ये बना हुआ है ना, ये आपका किससे सराउंड होगा, आपका ये रेडिश कलर से सराउंड होगा, या फिर हेमोरोजिक अल्सर। हेमोरोजिक मतलब हेमोरोजिक मीन्स जहाँ से ब्लड निकल रहा हो, तो ब्लड निकल रहा है तो इसी वजह से ये क्या हो गया, आपका जो बॉर्डर है वो रेड कलर का दिख रहा है यहाँ से। बाकी मैनेजमेंट आपको मैंने ये तीनों बता दिए हैं, ठीक है। आपके यहाँ पे सल्फाडाइजीन या फिर टेरामाइसिन जो है एज एंटीबायोटिक का यूज किया जाता है। तो ये है अल्सर डिसीज। आज और सेकंड डिसीज पे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो भाई, फिश फूल चुकी है, स्वेल हो चुकी है। क्यों हो चुकी है? क्योंकि इस फिश की किडनी खराब हो गई। क्या हो गया? इस फिश की किडनी खराब हो गई है। किडनी का काम ऑस्मो रेगुलेशन, ठीक है। क्या हो गया? इसकी किडनी जो है वो माल फंक्शन कर गई। किडनी होती है माल फंक्शन, जिस वजह से फिश का ऑस्मो रेगुलेशन पूरा बिगड़ जाएगा। ऑस्मो रेगुलेशन, ठीक है भाई, ऑस्मो रेगुलेशन ही तो होता है जिसकी वजह से वाटर जो है वो ठीक से मूव करता है, अंदर बाहर ठीक से मूव करता है। वो सारा खेल है ऑस्मो रेगुलेशन का खेल है, ठीक है। और किडनी ऑस्मो रेगुलेशन ही बैलेंस कराता है। किडनी खराब हो गई तो इस वजह से फिश के अंदर वाटर भर जाता है, वाटर जो है इसके अंदर फिल होने लगते हैं, पूरा वाटर वाटर भर गया, फ्लूइड जो है इसकी कैविटी के अंदर इकट्ठा हो जाता है, जिस वजह से फिश को एक ब्लोटिंग अपीयरेंस मिलता है। ब्लोटिंग मतलब क्या होता है, जब कई बार गैस वगैरह हो जाती है, किसी को ब्लोट हो जाता है तो स्टमक पूरा बाहर आ जाता है, तो इसका भी क्या हो गया, ब्लोट ब्लोट अपीयरेंस हो गया। क्यों हो गया? वाटर या फ्लूइड जो है इसके अंदर भर चुका है, ठीक है। साथ में अब भाई स्टमक इसका जो फूल गया तो थोड़ा सा प्रेशर जो है वो सर की तरफ, आंखों की तरफ भी लगता है, जिस वजह से इसकी आंख भी जो है थोड़ा बाहर आने लगती है, या फिर आप कह सकते हो बल्जिंग आई भी देखने को मिल सकता है, बल्जिंग आई, ठीक है। इसको एक्जोप्थैल्मिक भी कहते हैं, एक्जोप्थैल्मिक कंडीशन, मतलब इसकी आंखें भी थोड़ा प्रेशर लगने की वजह से बाहर की तरफ आने लगती है। तो ये है कौन सी, Dropsy डिसीज। और ये भी वही बैक्टीरियल डिसीज है। बैक्टीरिया कौन सा, एरोमोनाज ही बैक्टीरिया ये डिसीज कॉज करता है, ठीक है। तो Dropsy डिसीज भी एरोमोनाज के द्वारा ही कॉज होती है। बाकी मैंने आपको बताया कि इसकी आंखें बाहर आने लगती है, जिसको हम एक्सोप्थैल्मिक कंडीशन बोलते हैं। उसके अलावा इसका ऑस्मो रेगुलेशन बिगड़ गया, जिसकी वजह से फ्लूइड जो है इसकी बॉडी कैविटी में आ गया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आता है कि भाई कौन सी डिसीज है जिसके अंदर क्या होता है, उस फिश की बॉडी कैविटी के अंदर फ्लूइड इकट्ठा होने लगता है, ठीक है। चलो बाकी वही है, इसमें भी कैमनोफोर के साथ आप पॉन्ड को डिसइंफेक्टेंट कर सकते हो, या फिर आप इसको क्या कर सकते हो, फिर इसको थोड़ी देर के लिए कैमनोफोर में डिप करके रख सकते हो, क्योंकि भाई इस बैक्टीरिया को जो है हमें रिमूव करना है। चलो ये वाली भी बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। इसमें आपसे क्वेश्चन क्या आ सकता है, इसके सिम्टम के रिगार्डिंग क्वेश्चन आ सकता है। कहीं कभी ऐसा कौन सी डिसीज है जिसमें फिश के ऊपर आपको एक वाइट कॉटनी ग्रोथ देखने को मिलती है, मतलब ऐसे लगा, ऐसा लगता है जैसे भाई फिश के ऊपर कॉटन आ गया, है ना। अब कॉटन आ गया, अब ये कॉटन तो नहीं है, दिस इज अ फंगस। क्या है ये? This is not a cotton, this is a fungus. अब देखो होता क्या है, अब ये फिश है, अब भाई ऐसा थोड़ी है कि भाई फिश को कोई कुछ नहीं हो सकता, है ना। फिश को भी चोट लगती है, हमें भी चोट लगती है, फिश को भी चोट लगती है, ठीक। हो सकता है कहीं से चोट लग गई हो, हो सकता है किसी प्रीडेटर ने अटैक किया उस टाइम चोट लग गई हो, है ना, कोई भी रीजन हो सकता है। जहाँ पे फिश को चोट लगी, जहाँ पे उसको थोड़ा थोड़ा ब्लड निकलने लगा, वहाँ पे एक फंगस आ जाता है। उस फंगस का नाम होता है सेप्रोलेग्निया पैरासिटिका। इस फंगस का नाम ध्यान रखना है, ठीक है। और इस डिसीज का नाम भी इसी के ऊपर रख दिया गया, सेप्रोलेग्नियासिस, ठीक है, तो जहाँ भी फिश को चोट लगी है वहाँ पे क्या होता है, ये फंगस ग्रो कर जाता है, और भाई फंगस ग्रो करता है और वाइट कलर की इस तरह की एक वुली या फिर कॉटनी ग्रोथ देता है। तो ये सिम्टम बड़ा इंपॉर्टेंट है, कॉटनी ग्रोथ यहाँ पे देता है किसमें, सेप्रोलेग्नियासिस में। ठीक है, तो ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है यहाँ पे। तो चलो भाई देख लेते हैं जल्दी से, सेप्रोलेग्निया पैरासिटिका हो गया, secondary infection over injury, bruise या ब्रूज या फिर हेमोरोज। वही कह रहे हैं कि भाई कहीं पे चोट लग गई, खरोंच लग गई, हेमोरोज मतलब जहाँ से थोड़ा बहुत ब्लड निकल रहा होगा तो वहाँ पे क्या होता है, वाइट कॉटन की वुल लाइक ग्रोथ हो, हो जाती है। ठीक है, बाकी फिर इसमें भी ज़्यादा कुछ है नहीं, इसके मैनेजमेंट में सेम चीज़ है। एन ए सी एल क्या हो गया भाई, सॉल्ट, नमक। ठीक है, तो नमक पानी में इसको क्या करो, थोड़ा बाथ देते हो, सॉल्ट वाटर में थोड़ा सा इसको बाथ दे दो कि फंगस जो है थोड़ा सा रिमूव हो जाएगा। बाकी वही या फिर केमनोफोर के साथ भी आप ये चीज़ कर सकते हो। दो और यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिखे हुए हैं मैनेजमेंट में, एक है मेलचाइट ग्रीन, दूसरा है फॉर्मेलिन। मेलचाइट ग्रीन और फॉर्मेलिन का भी यूज किया जाता है फिश में कई सारे डिसीजेस को ट्रीट करने के लिए, बट ये थोड़े से टॉक्सिक होते हैं, बड़ा संभल के यूज करना होता है, वरना थोड़ा फिश को क्या करेंगे, ये नुकसान करेंगे, हार्म कर देंगे। ठीक है, तो दिस इज सेप्रोलेग्नियासिस। क्या हो गया भाई, वाटनी, वाइट कॉटनी जैसी ग्रोथ, वुल जैसी ग्रोथ यहाँ पे थोड़ी सी आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी आप मेलेचाइट ग्रीन, फॉर्मेलिन वगैरह भी फिश में ट्रीटमेंट के लिए यूज कर सकते हो। अब जो अगली डिसीज है, ये डिसीज आपका, अभी हम बैक्टीरिया और फंगस की ही बात कर रहे थे। अभी तो हमने तीन डिसीजें देखी जिसमें दो बैक्टीरिया एरोमोनास ने करी है और एक फंगस सेप्रोलेग्निया पैरासिटिका ने करी। बट ये वाली थोड़ी अलग है। क्या अलग है भाई? ये वाली जो डिसीज है ये ना फंगस करेगा ना बैक्टीरिया और ना ही करेगा वायरस, ये करेगा हेलमिन्थ्स। अलग ग्रुप होता है, ठीक है, हेलमिन्थ्स का एक अलग ही ग्रुप होता है। हेलमिन्थ्स के अंदर आपके दो आएंगे यहाँ पे, एक आएगा डैक्टाइलोगायरस, डैक्टाइलोगायरस जिसको हम गिल फ्लूक भी कहते हैं, क्या बोलते हैं इसको, गिल फ्लूक। और एक आता है गायरोडेक्टाइलस, गायरोडेक्टाइलस है ना, आसान है ना याद करना। डैक्टाइलोगायरस याद हो गया तो गायरोडेक्टाइलस भी आप याद कर सकते हो। ठीक है, ये जो है फिश की स्किन पे इफेक्ट करता है। अब देखो ये होता क्या है, ये दिख रहा होगा आपको ऑर्गेनिज्म है ना, ये देख के पता चल रहा होगा क्योंकि भाई माइक्रोस्कोप वगैरह से लिया गया है, क्योंकि आंखों से आपको दिखने नहीं वाला। ठीक है, इसका जो साइज है ना, साइज आपको याद नहीं करना बट मैं बता दे रहा हूँ, पॉइंट थ्री एम एम। सोच रहे हो आप, एक में अगर डॉट भी बनाता हूँ ना, ये भी एक एम एम से बड़ा होगा, तो ये तो इस डॉट के आधे से भी बहुत ज़्यादा कम आपको देखने को मिल रहा है, मतलब आंखों से नहीं दिखेगा। ये पैरासाइट है जो फिश के अंदर प्रेजेंट होता है, हो सकता है उसकी गिल्स की तरफ अंदर प्रेजेंट हो या फिर फिश के अंदर स्किन, स्किन के अंदर फिश के प्रेजेंट हो सकता है। ठीक है, और ये फिश को अंदर से ही क्या करेगा, डैमेज करता है। कि आपका हेलमिन से कौन, डैक्टाइलोगायरस या फिर गायरोडेक्टाइलस। ठीक है, तो हाँ, इसकी एक इंपॉर्टेंट बात क्या है, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा म्यूकस जो है फिश सिक्रीट करती है, बहुत ज़्यादा म्यूकस निकलने लगता है, उसकी गिल्स पे बहुत ज़्यादा म्यूकस इकट्ठा हो जाता है और उसके क्या होता है, उसकी जो बाकी स्किन है ना, फिन्स वगैरह, वहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा जो म्यूकस है वो इकट्ठा होने लगता है। और फिश को भाई अंदर से अब क्या दिक्कत हो रही है उसको, उसकी, उसकी स्किन में कुछ है तो बार बार क्या करती है, खुद को एक हार्ड सरफेस में जाके रब करने लगती है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट सिम्टम है आपके डैक्टाइलोगायरस एंड गायरोडेक्टाइलोसिस के।
ठीक है। बाकी भाई वही है, इसका सोल्ट बाथ दे सकते हो आप, फॉर्मलिन का यूज कर सकते हो आप, या फिर केमनोफोर से क्या करो, पॉन्ड को डिसइंफेक्टेंट कर दो, तो मैनेजमेंट जो है वो थोड़े सिमिलर ही है, ठीक है। चलो ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जो दो डिसीजेस आने वाली हैं ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप कह सकते हो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए अब ये दो डिसीजेस होने वाली हैं। इसलिए इंपॉर्टेंट है, अभी तक जितनी डिसीजेस थी हमें आंखों से तो दिखेगी नहीं, ना हमें बैक्टीरिया दिखता है आंखों से, ना हमें फंगस दिखते हैं आंखों से, और ना ही वो हेलमिन्थ्स दिखता है आंखों से, बट ये आंखों से दिख जाएगा, ठीक है। क्यों? Because it is an ectoparasite. क्या है ये? एक्टोपैरासाइट है। एक्टोपैरासाइट मतलब जो बाहर की तरफ लगे हुए हैं और फिश को पैरासाइटाइज कर रहे हैं। ये देख रहे हो ना छोटे छोटे से, ये इस तरीके से ये बना हुआ है। हुक्स सकर्स की वजह से यहाँ पे टाइटली अटैच कर जाएगा फिश की स्किन को, और फिश को फिर क्या करेगा, धीरे धीरे डैमेज करता रहेगा, न्यूट्रिशन अपना ड्राइव करेगा। धीरे धीरे जो यहाँ पे ये अटैक कर रहा है, यहाँ धीरे धीरे रेड होने लगता है। देखो हल्का हल्का ब्राउन ब्राउन होने लगा है। ये रहा आपका एक्टोपैरासाइट, और इसकी चारों तरफ क्या होने लगता है, धीरे धीरे रेडिश रेडिश होने लगता है, ठीक है। तो याद रखना एक्टोपैरासाइट होता है कौन, आर्जुलस, बहुत इंपॉर्टेंट है, डबल स्टार। आर्जुलस क्या है, एक्टोपैरासाइट है, एक्टोपैरासाइट है जो फिश के ऊपर इस तरीके से होगा और नेकेड आई से भी विजिबल होता है, आंखों से भी दिख जाता है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना। क्वेश्चन आता है कि एक्टोपैरासाइट फिश में कौन सा हो सकता है, तो इट इज आर्जुलस स्पीसीज, ठीक है। बाकी वही लिखा है कि भाई चिपक जाएगा, आंखों से भी आपको ये दिख जाएगा। धीरे धीरे फिश की जो स्केल्स वगैरह है वो क्या होती है, झड़ने लगती है और रेड स्पॉट वहाँ पे बनने लगता है। बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन है आर्जुलस का, तो भाई पूरे पॉन्ड को ही खाली करके एक बार सुखा लो, ठीक है। नहीं तो आपको क्या करना है, केमनोफोर में वही चीज़ें करनी है कि आपको केमनोफोर में थोड़े टाइम को उसको केमनोफोर का बाथ देना है, डिप करके रखना है कुछ टाइम के लिए, ठीक है। तो दिस इज आर्जुलस स्पीसीज। अब ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ से क्वेश्चन बनता है इसके ट्रीटमेंट या मैनेजमेंट के रिगार्डिंग। तो सबसे पहली चीज़ भाई ये डिसीज कौन सी है, डिसीज पता होगी तभी तो मैनेजमेंट होगा। अब एग्जाम में तो ये आपको इमेज देगा नहीं वो। इस डिसीज का नाम होता है एपिजुएटिक। अब देखो आपको एक चीज़ पता है, अल्सरेटिव सिंड्रोम। हमने जो पहली डिसीज पढ़ी थी वो हमने अल्सर पढ़ी थी, अल्सर मतलब छाले, और हमने कहा था जो पहली डिसीज है आपकी वो अल्सर है। अल्सर आपका किसकी वजह से, एरोमोनास बैक्टीरिया की वजह से, ठीक है। ये भी अल्सर ही है, पर ये थोड़ा सा अलग टाइप का अल्सर है, एपिजोटिक अल्सरेटिव सिंड्रोम। इसमें क्या होता है, फिश में काफ़ी बड़े बड़े अल्सर बनने लगते हैं। देखो भाई बहुत बड़े बड़े अल्सर बनते हैं, धीरे धीरे फैलते रहते हैं और डीप भी होते रहते हैं, मतलब फिश की स्किन तक जो है अंदर वाली वो दिखने लग जाती है, ठीक है। तो कई काफ़ी ज़्यादा डैमेज है, धीरे धीरे ये अल्सर फैलते हैं, उसकी फिन्स वगैरह तक पहुंच जाते हैं, और बहुत ज़्यादा अगर ये फैल गया फिश में तो फिश की डेथ हो जाएगी।
तो ये आपका होगा किसकी वजह से, ये होता है एरोमोनास, जो हमने अल्सर वाले में देखा था ना, वहाँ पे भी एरोमोनास था, यहाँ पे भी आपका एरोमोनास बैक्टीरिया ही है। उसके अलावा ये फंगस से भी होता है, एफेनोमाइसिस इनवेडेंस है ना, अभी सब लिखा हुआ है, ठीक है। ये बैक्टीरिया फंगस दोनों की वजह से होता है। वो वाला जो अल्सर था वो सिर्फ बैक्टीरिया से था, पर एपिजोटिक अल्सरेटिव सिंड्रोम आपको एरोमोनास बैक्टीरिया और आपका एक फंगस भी है यहाँ पे, उसकी वजह से भी होगा, ठीक है। हाँ, इसके ट्रीटमेंट की बात करनी है, एफेनोमाइसिस इनवेडेंस, ठीक है। सिम्टम तो बता दिए मैंने आपको, समझ गए हो आप। अब देखो भाई सबसे इंपॉर्टेंट है, एक तो भाई आपको ये पता है कि जहाँ जहाँ पे फंगस थोड़ा सा जो है डिसीज आपको ज़्यादा देखने को मिल रही है, या फिर कोई डिसीज जो है वो फंगस से जो है वो आपका क्या हो रही है, हो रही है। आपको पता है भाई फंगस को ऑप्टिमम पीएच चाहिए होता है कितना, फंगस को ऑप्टिमम पीएच चाहिए होता है थोड़ा एसिडिक के आसपास, है ना। तो एसिडिक के आसपास पीएच चाहिए तो थोड़ा सा आप पीएच ही बढ़ा दो, लाइम अप्लाई कर दो आप, थोड़ा सा क्या होगा पीएच इंक्रीज हो जाएगा, तो फंगल डिसीज थोड़ी सी कम हो सकती है। दूसरा एंड वेरी इंपॉर्टेंट सीफेक्स ड्रग, ठीक है। सीफेक्स नाम का ड्रग है जो बनाया था किसने, सीफा ने, और अपने नाम के ऊपर ही ये ड्रग रख दिया। सीफा ने ये ड्रग बनाया है इसके ट्रीटमेंट के लिए, तो इसलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब now what is CIFA? CIFA is Central Institute of Fresh Water Aquaculture. क्या बोला? Central Institute of Fresh Water Aquaculture. कहाँ है ये? भुवनेश्वर ओडिशा में है भाई। क्वेश्चन इंस्टीट्यूट से भी आता है, इस बार के एफ ओ उठा के देख लो, आपसे क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। तो Central Institute of Fresh Water Aquaculture is Bhubaneswar Odisha, जिसने ये सीफेक्स ड्रग बनाया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है। अब है कुछ अदर डिसीजेस। अब ये मत सोचना कि भाई अदर डिसीजेस है यहाँ से अब कितने डिसीजेस पढ़े हैं ना, वो भी फिश की है ना, यहाँ एनिमल्स की नहीं पढ़ी जा रही। तो भाई ऐसा नहीं है, ये अदर डिसीजेस भी इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जो पहली डिसीज है इसमें ये आपका AFO में आई थिंक 2022 या 23 में जो है ये क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। इसके क्वेश्चन हालांकि आसान था, क्यों? क्योंकि भाई सिम्टम्स दिए थे और पूछा था इस डिसीज का नाम बता दो, है ना। अब जैसे इसके सिम्टम है वैसे उसका नाम भी है, फिन एंड टेल रोट, मतलब इसकी फिन और इसकी टेल क्या होगी, रोट होने लगेगी। रोट होना मतलब खराब होने लग जाएगी, तो उसी का नाम यहाँ पे दे दिया। तो जैसा सिम्टम है वैसा ही नाम है। तो फिन एंड टेल रोट। अब देखो इसमें क्या हो रहा है, इसकी फिन्स जो है और इसकी सॉरी इसकी जो फिन्स है और जो इसकी टेल है वो ख़राब होने लगती है, रोट होने लगती है, धीरे धीरे ख़राब होती जा रही है, ठीक है। इसमें क्या होगा, इसकी जो फिन ख़राब हो रही है ना, इस तरह की आपको वाइट वाइट मार्जिन्स भी यहाँ पे देखने को मिलेगी। जो वाइट वाइट है इसकी पूरी फिन ही धीरे धीरे गायब हो गई है। अब भाई बहुत ज़्यादा रोटिंग हो गई तो पूरी फिन पूरी टेल ही गायब हो जानी है फिश की, तो फिर वो सर्वाइव कैसे करेगी, ठीक है। तो ये है आपका क्या, फिन एंड टेल रोट। और जनरली ये आपको जो है बैक्टीरियल बैक्टीरिया की वजह से ही देखने को मिलता है। स्यूडोमोनास वगैरह बैक्टीरिया जो है वो थोड़ा ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं इस डिसीज़ को कॉज करने के लिए। हालांकि ये और भी रीजन हो सकते हैं कि भाई फिश को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो रहा है, उस वजह से भी कई बार इस टाइप की डिसीज़ देखने को मिल सकती है, ठीक है। खुद का भी स्ट्रेस थोड़ा सा कंट्रोल में रखें।
तो ये जो ट्रीटमेंट है इसमें कॉपर सल्फेट का यूज किया जाता है। अब देखो भाई यहाँ पे भी वो एक दिक्कत और आ गई, आई डिसीज हो गई। आई डिसीज क्या है भाई, क्लाउडी या फिर पोपाई आई। पोपाई आई से समझ जाना क्या बोलना चाह रहा है कि उसकी आंखें बाहर निकल आई हैं, ठीक है, बल्जिंग आई हो गई है, पूरी आंख क्या है इसकी बाहर निक-, बाहर निकल आई है। Dropsy डिसीज में भी हमने कहा था आंख थोड़ा बाहर निकलती है, पर ये आपका स्पेशली अलग ही डिसीज है जिसमें पूरी की पूरी आंख जो है बाहर निकलने लगती है। इसमें इसकी ब्रेन पे थोड़ा अफेक्ट होता है क्योंकि भाई आंख के पास ही ब्रेन है, ठीक है, और आंख के पीछे क्या है, ऑप्टिक नर्व्स है। तो वही है भाई, ऑप्टिक नर्व्स वगैरह पे भी अफेक्ट पड़ता है इसका, और फिर इसकी ये जो आंख पूरी शेल्फ कर गई तो पीछे इसकी ब्रेन की तरफ थोड़ा प्रेशर लगाएगी, ठीक है। आपकी कटला में थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलती है। बाकी इसमें भी वही वही है, क्लोरोमाइसिटीन का, इसको क्लोरोमाइसिटीन का बात दे सकते हो या फिर केमनोफोर के साथ डिसइनफेक्ट आप इसको कर सकते हो, ठीक है। तो ये है क्या, क्लाउडी आई या फिर पोपाई बल्ज्ड आई। अब है गिल रोट। अब गिल रोट में थोड़ा ध्यान रखना है कि ये होता है फंगस की कमी से, ठीक है। Gill rot is due to fungal infection. कौन सा फंगस है, ब्रेंकियोमाइसिस, है ना, इतना याद कर लो बहुत है। ब्रेंकियोमाइसिस की वजह से गिल रोट होता है। और कब होगा, हॉटेस्ट टाइम पे, जब क्या होगा आपका गर्मी बहुत ज़्यादा है। गिल रोट में क्या होगा, जो फिश की गिल्स है ना झड़ जाएगी धीरे धीरे। फिश की गिल्स क्या होती है, खराब होने लगती है, रोट हो रही है मतलब खराब हो रही है, और फिर फाइनली गिल्स जो है वो फॉल ऑफ हो जाती है, निकल ही जाती है पूरी, ठीक है। तो ये आपका क्या है, फिश में आपको गिल रोट देखने को मिल सकता है। बाकी वही है भाई, फंगल डिसीज है तो आप क्या कर सकते हो, लाइम डालो, थोड़ा पीएच बढ़ा सकते हो। उसके अलावा सॉल्ट बाथ आप यहाँ पे दे सकते हो। फिर वही सब है, केमनोफोर है, कॉपर सल्फेट है, इनको जनरली यूज किया जाता है डिसइंफेक्शन के लिए। डिसइंफेक्शन के लिए हम जनरली यूज केमनोफोर का ही करते हैं। बाकी आपका सॉल्ट वगैरह है, इससे हम क्या करते हैं, उसको बाथ कराते हैं। अब देखो एक डिसीज और है जिसको हम बोलते हैं इच, इच डिसीज। क्या बोलते हैं इसको, इच डिसीज बोलते हैं। और इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ से ये बनती है कि भाई ये ऑर्नामेंटल या एक्वेरियम की बहुत कॉमन डिसीज है, तो एक्वेरियम में कई बार ये देखने को मिलता है, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है इसके बारे में, ये भी वार्म वाटर की डिसीज है। तो इक्थियो, इक्थियो, इक्थियोपैथरी, ठीक है, तो ये याद रखना है, इच डिसीज इसको शॉर्ट में कहा जाता है। अब जो ये आपका यहाँ पे ऑर्गेनिज्म है ना, ये जो इसको फिश को डैमेज कर रहा है, ठीक है, इसकी वजह से फिश की बॉडी थोड़ा सा क्या करती है, रिस्पॉन्स एक प्रोड्यूस करती है ना भाई, उसका भी तो कुछ इम्यून सिस्टम है, और उसी वजह से इसके ऊपर वाइट वाइट कलर के ये स्पॉट दिखने को मिलते हैं ना। ये आपका क्यों है, फिश रिस्पॉन्स कर रही है उस ऑर्गेनिज्म के लिए, इसलिए वाइट वाइट कलर के इसमें स्पॉट्स जो हैं वो देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। बाकी वही है कि भाई फिश थोड़ा सा अपने फिन्स को आसपास लेके आ जाती है, ठीक है, थोड़ा सा क्या होती है, अलग रहने लगती है, कोशिश करती है कि ये जो ऑर्गेनिज्म है ये क्या है, इसकी बॉडी से हट जाए। This is white gill spot disease. बाकी वही है भाई, सॉल्ट बाथ वगैरह है, थोड़ी डेंसिटी वगैरह कम करो भाई फिश की आप, ठीक है, तो यही सारी चीज़ें हैं।
चलो अब देखो भाई प्रोटोजोआ की डिसीजेस हैं, है ना, तो बस ये एटलीस्ट ये आपको तो पता हो, भले कुछ पता हो ना पता हो कि प्रोटोजोआ से डिसीज कौन सी होती है, तो ट्राइकोडाइनियासिस है ना, ट्राइकोडीना के नाम पे पड़ा है ट्राइकोडाइनियासिस जो डिसीज है ये किसकी वजह से हो रही है, प्रोटोजोआ की वजह से हो रही है, ठीक है। तो भाई यहाँ पे भी कुछ नहीं है, फिश आप समझ लो कि बेचारी डिप्रेस आ गई है ना, फिश भले गवर्नमेंट जॉब की तैयारी नहीं करती पर डिप्रेस बेचारी फिश भी हो सकती है। अब मान लो बहुत रीजन हो सकते हैं फिश के स्ट्रेस आने के, अब स्ट्रेस आने से हो सकता है फिश बीमार थी, हो सकता है कि फिश बहुत ज़्यादा क्राउडेड थी, बहुत सारी फिशेज को एक साथ रखा हुआ था, ठीक है, तो हो सकता है इस वजह, इन वजह से फिश जो है बीमार पड़ जाए, धीरे धीरे उसकी एपिटाइट खत्म होती जा रही है। एपिटाइट मतलब होता है ना कभी कभी भूख ही नहीं लगती, खाने का मन ही नहीं करता, कुछ खाने का मन नहीं करता, तो वही लॉस ऑफ एपिटाइट है। इसको भूख लगना बंद हो गया, कुछ खाने का मन नहीं कर रहा, एकदम लेथार्जिक सी हो गई है, फिन्स को अपने एकदम पास पास ले आएगी और एकदम अपने आप को आइसोलेट कर लेगी, बाकी सबसे अलग हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपकी डिस्कॉन या डिस्नी डिसीज कौन सी है, ये है ट्राइकोडाइनियासिस जो कि प्रोटोजोआ की डिसीज है। बाकी भाई वही है इसमें कि टेरामाइसिन वगैरह दो उसको, सॉल्ट बाथ वगैरह कराओ, ठीक है, आप फॉर्मेलिन ट्रीटमेंट वगैरह भी करो कि अगर बाई चांस कोई ऑर्गेनिज्म वगैरह है तो वो सारे रिमूव हो जाएँ, ठीक है, और फिर इसको थोड़ा सा स्ट्रेस जो है वो कम होना चाहिए, ठीक है। बस एक दो डिसीजेस और हैं, बाकी हेलमिन्थ्स की डिसीज या फिर हेलमिन्थ्स को आप वॉर्म्स भी कह सकते हो। तो हेलमिन्थ्स में मैंने आपको ये तो बता दिया, डेक्टाइलोगायरस और गायरोडेक्टाइलोसिस, ये मैंने आपको पहले ही डिस्कस किया, इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा दो और हैं, एक है ब्लैक स्पॉट डिसीज, ठीक है, आपका क्या हो गया है डिप्लोस्टोमियासिस, और आपका यहाँ पे हो गया लिग्यूलोसिस टेपवॉर्म। ये भी याद रखना भाई, जो लिग्यूलोसिस डिसीज है ये टेपवॉर्म कॉज करता है, ठीक है। तो भाई ब्लैक स्पॉट डिसीज में कुछ नहीं है, फिश की स्किन में इस तरीके से ब्लैक ब्लैक से स्पॉट से बनने लग जाते हैं, ठीक है। बाकी वही है कि हाँ, जो ब्लैक स्पॉट डिसीज है ना, ये मोलस्क, मोलस्क मतलब जैसे स्नेल से कई बार क्या करता है कि स्नेल जो है ये आपका जो प्रोटोजोआ है, ये सॉरी ये जो आपका हेलमिंथ है, इसको अपने इसका एज अ वेक्टर की तरह काम करता है कि भाई ये चीज़ स्नेल्स में लगी थी और स्नेल इसको इंट्रोड्यूस करा देता है किसमें, बाकी फिशेज में, तो फिशेज को स्नेल्स फैला सकता है। तो जो, जो भी मोलस्कस पॉपुलेशन है इसको हटाओ ताकि डिसीज ना फैले। फिर भाई लिग्यूलोसिस में थोड़ी सी खतरनाक डिसीज, आप अगर इस डिसीज को देखोगे ना आप कहोगे क्या देख लिया, ठीक है, इसलिए मैंने वैसी इमेज नहीं डाली कि आप देख ही ना पाओ। अब भाई इसमें क्या होता है, ये टेप वॉर्म जो है ना, यहाँ पे तो चलो ये छोटा है, छोटा नहीं बहुत छोटा है, वरना इस तरीके से होगा, ये पूरा वाइट कलर का आपको इस तरीके से इतना लंबा टेप वॉर्म देखने को मिलेगा, पूरा इस तरीके से कॉयल होता है, और ये इस फिश के स्टमक के अंदर होगा, यहाँ भरा पड़ा होगा, पूरी फिश के अंदर स्टमक में भरा पड़ा होगा, इतना भर जाता है कि फिश का स्टमक ही फूल आता है, ठीक है। और जैसे फिश का हल्का सा कट करोगे स्टमक, पूरा का पूरा निकल के बाहर आ जाएगा, ऐसा लगेगा जैसे पूरी इंटेस्टाइन सी बाहर आ गई ना, देख के बड़ा अजीब लगेगा, इसलिए मैं नहीं डाली। जिसको देखना है नेट पे डालना लिग्यूलोसिस है ना, देखते समझ जाओगे क्या बात करना चाह रहा हूँ। तो ये इस तरीके से टेपवर्म पूरा इसके स्टमक के अंदर हो जाता है, इस वजह से इसका एब्डोमेन भी क्या होगा, बड़ा हो जाएगा। तो लिग्यूलोसिस जो है वो टेपवर्म की वजह से होता है।
बाकी कुछ नहीं इसका मैनेजमेंट में, बर्ड्स वगैरह थोड़े होंगे तो उसको रिमूव करो, ठीक है भाई। अब देखो ये वही इंपॉर्टेंट डिसीजेस हैं जो टेबुलर फॉर्म में है, ये सब मैंने आपको बता दिया कि भाई अल्सर है, एरोमोनास स्यूडोमोनास करते हैं, कैसा सिम्टम है, क्या मैनेजमेंट है, तो ये आपको मैंने बता दिया। अल्सर है, Dropsy है, सेप्रोलेग्नियासिस वगैरह है, ठीक है, डेक्टाइलोगायरस, गायरोडेक्टाइलोसिस है, आर्ग्यूलोसिस है और आपका एपिजोटिक अल्सरेटिव सिम्टम, ये दोनों तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, भूल मत जाना। और मैंने आपको एक चीज़ जो बताई है उसको लिख लेना, क्योंकि I think यहाँ पे नहीं लिखा है, इट इज़ एन एक्टोपैरासाइट, तो एक्टोपैरासाइट आपको पता होना चाहिए कौन सा होता है, ठीक है भाई। तो ये थी आपकी फ़िश की इंपॉर्टेंट डिसीजेस, यहाँ से आपके क्वेश्चन कवर हो जाने चाहिए अगर फ़िश की डिसीज वो टच कर ले, ठीक है। तो थैंक यू सो मच, ये था आज का सेशन, बाकी हम लोग मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में।